तो दोस्तों, अगर आप एक सरकारी नौकरी की तलाश में हैं और एक सरकारी नौकरी करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो जो है आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक सरकारी नौकरी करना चाहते हैं भारतीय डाक विभाग में, अगर आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं, बिना एग्ज़ाम दिए जो है आपको नौकरी मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि भारतीय डाक विभाग में जो है इस वक्त की जो है बहुत जो है बड़ी वैकेंसी जो है सामने निकल कर रही है। अगर आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं तो आप लोग के लिए जो है एक बहुत ही सुनहरा मौका जो है भारतीय डाक में जो है गवर्नमेंटेड नौकरी करना है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आज की इस वीडियो में जो है मैं आपको बताने वाला हूं कि भारतीय डाक विभाग में जो है कौन-कौन से पदों पे जो है भर्ती जो है हाल ही में जारी की गई है। और मैं आपको बता दूं कि लास्ट डेट जो है जनवरी 2022 तक जो है ये डेट रखा गया है इस भर्ती का। तो आज की इस वीडियो में जो है हम लोग पूरी जो है भर्ती के बारे में जानेंगे कि किस किस पोस्ट पे जो है भारतीय डाक में जो है भर्ती जारी की गई है। तो दोस्तों आइए आज की इस कमाल की वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों भारतीय डाक में जो है पहले नंबर का जो पोस्ट जारी किया गया है Indian post office भर्ती 2022। ऑर्गेनाइजेशन नेम जो है भारतीय पोस्टल डिपार्टमेंट, भारतीय डाक विभाग। पोस्ट नेम की बात करें तो स्टाफ जो है कार ड्राइवर का जो है ये पोस्ट आपका जारी किया गया है। नंबर ऑफ वैकेंसी जो है आपको जो है नोटिस में, जो कि आपकी जो है डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जो है इसका आपका पूरा नोटिस जो है इस भर्ती का आपको वहाँ पे देख सकते हैं। अगला पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो लास्ट डेट जो है विद इन जो है थर्टीन डेज जो है रखा गया है। और सैलरी की बात करें तो उन्नीस हज़ार नौ सौ से जो है तिरसठ हज़ार दो सौ जो है आपको सैलरी जो है रखा गया है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो दसवीं पास जो है आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखा गया है। वहीं एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम जो है छप्पन ईयर का जो है आपका एज लिमिट रखा गया है। अगले पॉइंट की बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो चुका है। और एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो आपको जो है नो फी जो है यहाँ पे किसी भी तरह का कोई एप्लीकेशन चार्ज जो है यहाँ पे आपको नहीं देना है। सिलेक्शन प्रोसेस जो है स्किल टेस्ट होगा, नो एग्जामिनेशन होगा, किसी भी तरह का कोई एग्जाम नहीं होगा, बस आपका स्किल टेस्ट होगा। वहीं एप्लीकेशन मोड की बात करें, अप्लाई मोड जो है आपको ऑफलाइन करना है, यानी कि ऑफलाइन आपको जो है एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करके जो है जमा करना होगा, ठीक है। जॉब लोकेशन की बात करें तो ऑल इंडिया, इंडिया में ऑल ओवर में कहीं भी आपका हो सकता है। अगर आप इस भर्ती के बारे में पूरा डिटेल जानना चाहते हैं तो आपको W W W dot India post dot G O V dot in जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के आपको इस भर्ती के बारे में पूरा डिटेल आपको वहाँ पे मिल जाएगा। अगले पोस्ट की जो हम लोग बात करेंगे, यहाँ पे जो है इंडियन पोस्ट ऑर्गेनाइजेशन नेम जो है भारतीय डाक, और ये जो है कोस्ट कॉन्स्ट्रेंट के जो है पद जो है जारी किए गया है, ठीक है, कोस्ट, ठीक है। और इसके नीचे जाएंगे तो आपको जो है नंबर ऑफ वैकेंसी जो है आपको वहाँ पे नोटिस में जो है आपके वहाँ पे दिया गया होगा, ठीक है। और इसका जो है लास्ट डेट बात करें तो यहाँ पे जो है तीन जनवरी 2022 जो है इसका लास्ट डेट रखा गया है। और इसका जो है सैलरी की बात करें तो आपको पंद्रह पचपन हज़ार पर मंथ जो है सैलरी दिया जाएगा। तो ये जो है काफ़ी अच्छा सैलरी है आपके लिए, ठीक है।
यहाँ पे बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तो जो है कॉस्ट अकाउंटेंट जो है होना चाहिए सीएम में, ठीक है। तो एज लिमिट की बात करें तो आपको जो है तीस से जो है पैंतालीस ईयर का जो है एज लिमिट रखा गया है। अगर आप तीस से पैंतालीस ईयर के बीच में हैं तो आपके लिए ये नौकरी के लिए जो है काफ़ी सुनहरा मौका है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पे जो है किसी भी तरह का कोई चार्ज जो है आपसे नहीं लिया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो स्क्रीनिंग एंड इंटरव्यू जो है किसी भी तरह का कोई एग्जामिनेशन जो है इस वैकेंसी में नहीं होने वाला है, बस आपका जो है इंटरव्यू लिया जाएगा। अप्लाई मोड जो है ऑफलाइन आपको जो है फॉर्म अप्लाई करना होगा, ठीक है। लोकेशन जो है ऑल इंडिया आपका है। अगर आप इस भर्ती का जो है पूरा पोस्ट के बारे में डिटेल जानना चाहते हैं तो आप जो है इंडिया पोस्ट के Jio dot G O V dot in के जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जा कर के जो है आप इसका पूरा डिटेल आपको वहाँ पे मिल जाएगा। दोस्तों अगला जो पोस्ट आता है जिसका पोस्ट नेम है पोस्टल असिस्टेंट, जिसको पीए कहा जाता है या सॉर्टिंग असिस्टेंट एज ए, ठीक है। पोस्ट जो है मल्टीपल मल्टीपल मल्टीटास्क स्टाफ यानी कि एमटीएस का है और इसका जो है वैकेंसीज का डिटेल जो है आपको वहाँ पे नोटिस में आपको दे दिया जाएगा। मैं आपको जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से जा कर के चेक कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो है पी स्केल की बात करें तो अगर आप पी ए शॉर्ट असिस्टेंट के पद पे होते हैं तो आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार तक का जो है सैलरी आपको दिया जाता है। पोस्टमैन का जो है सैलरी यहाँ पे इक्कीस हज़ार सात सौ से जो है उनहत्तर हज़ार एक सौ करीब रखा गया है। वहीं लेवल थ्री की बात करें तो मल्टीपल यानी कि M T S multi tasking staff का सैलरी जो है अट्ठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच जो है आपको यहाँ पे मिल जाता है सैलरी। तो सैलरी जो है दोस्तों काफ़ी जो है अच्छा सैलरी आपको इस पोस्ट में मिल जाता है। वहीं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो पोस्ट असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट ऐसे यानी कि पोस्ट जो है आप पोस्टमैन के लिए जो है बारह पास जो है अनिवार्य होना चाहिए। अगर आप बारहवीं पास हैं तो आप लोग के लिए काफ़ी अच्छा सुनहरा मौका है। और इसकी जो है लास्ट डेट मैं आपको बता दूं कि इकतीस दिसंबर इसका लास्ट डेट रखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप साफ तौर पे आप देख सकते हैं एज लिमिट जो है पोस्ट असिस्टेंट और एससी के लिए जो है अट्ठारह से सत्ताईस ईयर का रखा गया है। वहीं मल्टी टास्किंग यानी कि लेवल फर्स्ट का जो है अट्ठारह से पच्चीस ईयर जो है रखा गया है। तो दोस्तों ये तो आपका जो है कुछ एप्लीकेशन फ़ी जो है आपको यहाँ पे देने होंगे। फॉर ऑल कैंडिडेट जो है सौ रुपये पे करना होगा थ्रू चालान, ठीक है। तो सौ रुपये जो है एग्जामिनेशन फ़ी रखा गया है। वहीं सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो ये जो है सिर्फ और सिर्फ स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन के लिए जो है, है किसी भी तरह का कोई एग्जामिनेशन नहीं होगा। आपको जो है स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन के आधार पे जो है इसमें आपको चयनित किया जाएगा। अप्लाई मोड की बात करें तो ऑफलाइन है। जॉब लोकेशन जो है बिहार इंडिया में जो है ये बिहार राज्य का जो है जॉब है। अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना चाहते हैं तो W W W dot Indian post dot G O V dot in पर जा कर के आप वहां से पूरी डिटेल देख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो है कुछ इंडियन पोस्ट में हाल ही में जारी की गई भर्ती थी। आज का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस तरह का वीडियो आपको चैनल पर मिलता रहता है।